Dev Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करते हैं हम REVERB और DELAY के बारे में। पहले बात करते हैं REVERB की। मान लीजिए एक बहुत बड़ा हॉल है, उसके अंदर आप और आपका दोस्त दो लोग हैं, राइट। पूरे हॉल के अंदर और कुछ भी नहीं है, सिर्फ दीवारें हैं, कोई कारपेट नहीं, कोई खिड़की नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। आपने कहा हेलो और वो आपके मुंह से डायरेक्ट आपके दोस्त के कान पर जो सिग्नल गया है उसे कहेंगे ड्राई सिग्नल। उसने सुना हेलो, सिंपल। लेकिन आपकी आवाज़ जो दीवारों से टकराती हुई, रिफ्लेक्ट होते हुई आपके दोस्त के कानों पर पड़ी है, उसे हम कहेंगे वेट साउंड, गीली, राइट। सिंपल, इजी। आप सामने बैठे हैं स्पीकर्स के, स्पीकर से जो भी आप सुन रहे हैं या इस वक्त मेरी आवाज़ जो सुन रहे हैं, डायरेक्ट जो आपके कानों पर पड़ रही है वो है मेरी ड्राई साउंड। और जो दीवारों से टकराती हुई, ज़मीन से, फर्श से या आ, आपके रूम के छत से, जहां से भी वो टकराती हुई रिफ्लेक्शंस आपके कानों में पड़ रही है, वो है वेट साउंड। सिंपल। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। यहाँ मैंने एक FL Studio के स्टॉक सैंपल्स में से ही एक सैंपल लिया है,
I would like to introduce.
ठीक है, बहुत बढ़िया। मैंने क्या किया, डबल क्लिक और इसे पहले नंबर के मिक्सर चैनल में ले गया। वहां पर मैंने ऑलरेडी असाइन कर रखी है। पहले नंबर के मिक्सर चैनल में यहाँ पर मेरे पास एक प्लगइन है फ्रूटी REVERB 2, REVERB 1 भी है और एक नया REVERB FL21 के अंदर भी है, लक्स वर्ब, जो हम थोड़ी देर में डिस्कस करने वाले हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखें, बाय डिफॉल्ट मैंने यहाँ पर कुछ भी नहीं छेड़ा है। हम एक बार देख लेते हैं पहले क्या साउंड थी
I would like to introduce.
और अब क्या साउंड है।
I would like to introduce.
आप देख रहे हैं वो गूंजती हुई साउंड आनी शुरू हो गई। वो क्या चीज़ है, जो भी रिफ्लेक्शंस हैं यहाँ पर ऐड हो गई हैं। और जो मैंने यहाँ पर बात की है, ये जो बीच में लिखा है ई आर, वो है अर्ली रिफ्लेक्शंस। लेकिन हमने अभी जो बात की थी वो थी ड्राई और वेट। यानी कि अगर मैं वेट बंद कर दूं और ड्राई एकदम फुल कर दूं तो हमें क्या सुनेगा।
I would like to introduce. I would like to introduce.
और अगर मैं ड्राई बिल्कुल बंद कर देता हूं और केवल वेट बढ़ा देता हूं, यानी कि डायरेक्ट साउंड जो आ रही थी वो नहीं आ रही, सिर्फ दीवारों से टकराती हुई रिफ्लेक्शन रह गई।
I would like to introduce. I would like to introduce.
बहुत बढ़िया। वापस मैं ड्राई ले जाता हूं, वेट को कम करता हूं और धीरे धीरे मैं वेट को बढ़ाऊंगा। एक सही पॉइंट पे जाकर मैं रुक जाऊंगा जहां पर मुझे लगेगा हाँ ये जचनी शुरू हो गई है,
I would like to introduce. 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 I would like to.
Right. तो किसी भी सॉन्ग के दौरान आप चाहे कुछ मिक्सिंग कर रहे हैं, कोई वोकल है, कोई गिटार है, या साउंड डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई सिंथ है, उसके ऊपर आप हमेशा ये बैलेंस रखेंगे कि ड्राई कितना और वेट कितना, राइट। जब भी हम REVERB की बात कर रहे हैं तो कुछ जो हैं चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जिसमें डेफिनेटली हमें मालूम है ड्राई इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेरी वेट इंपॉर्टेंट चीज़ है, तीसरी मेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि REVERB कितनी देर तक रहे, उसे हम कहेंगे डीके टाइम। यहाँ पर लिखा है डी ई सी डी के। अगर मैं इसके ऊपर ले जाता हूँ तो आप टॉप लेफ्ट पर हिंट पैनल में देख सकते हैं, वहाँ लिखा है डी के टाइम 1.5 सेकेंड। मैं इस सेक्शन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ लेकर गया 1.5 सेकेंड,
I would
थोड़ी बढ़ा देते हैं वेट,
I would
ठीक है, डेढ़ सेकंड तक वो REVERB रही। थोड़ा बढ़ा देते हैं, मैंने कहा 7.1 सेकेंड,
I would like
राइट, बहुत बढ़िया। अब हमने देखा है काफी देर तक वो रही, और बढ़ा देते हैं, फुल कर दिया एकदम 20 सेकंड।
I would like to introduce.
मैंने स्टॉप कर दिया है क्योंकि 20 सेकंड कौन वेट करेगा, राइट। तो ये डीके टाइम है, ठीक है। तो हम हमेशा साउंड के हिसाब से, ऑडियो के हिसाब से कि ऐसी मुझे वाइब चाहिए, उस हिसाब से हम ये टाइम सेट करते हैं। इसके बाद एक चीज़ आती है प्री डिले, यानी कि मेरा ड्राई सिग्नल के कितने देर बाद जो है वो वेट साउंड करे। ये रही, देखते हैं कैसे। मैं थोड़ी सी इसे यहां बढ़ाता हूं,
I would I would like
आप देख रहे हैं ये कितना है, हिंट पैनल में लिखा है 600 मिली सेकेंड। मैंने इतना ज़्यादा इसे बढ़ा दिया कि 600 मिली सेकेंड बाद जो है REVERB चलनी शुरू होती है। फुल कर दिया एकदम 1000 मिली सेकेंड यानी कि 1 सेकेंड। अब आप देखेंगे जब ये आवाज़ आएगी, ड्राई सिग्नल यहाँ तकरीबन चल रहा होगा और धीरे-धीरे जब 1 सेकंड हो जाएगा फिर उसकी जो वेट है, जो REVERB है, वो हमें सुननी शुरू हो जाएगी,
I would like
राइट। इसे हम कहेंगे प्री डिले। यहाँ पर डिले लिखा है, आशा करता हूँ या होप करता हूँ किसी दिन FL Studio वाले से प्री यहाँ पर साइड में लिख दें, क्योंकि अकेला डिले लिखने से शायद किसी को कंफ्यूजन हो जाए, नए स्टूडेंट को, पुराने को तो पता ही है कि REVERB के ऊपर डिले लिखा है तो प्री डिले की बात हो रही होगी, क्योंकि बाद में हम, हम डिले की बात करने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर और बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं जो आप कोई भी और मेरे एडवांस लेक्चर्स में देख सकते हैं कि लो कट है, यानी कि जितनी भी है उसे लो कर दिया, हाई हमें कट कर देनी है, अर्ली रिफ्लेक्शंस कितनी होनी चाहिए, डैम्प कर दिया, वो एक और चीज़ है, ठीक है। प्री डिले किस तरह से निकालना है, यहाँ टेम्पो क्यों है, अगर टेम्पो का बटन ना हो तो प्री डिले कितना होना चाहिए, 60,000 डिवाइड बाय 140 डिवाइड बाय 4, इस तरह के बहुत सारे एडवांस लेक्चर्स मेरे इसी चैनल के ऊपर हैं। लेकिन फिलहाल आप पहले सर्च करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे बहुत सारी REVERB के बारे में।
ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि जब भी हमारे पास कोई वोकल है या कोई भी चीज़ है, सही तरीका क्या है, वैसे सही भी नहीं कहेंगे लेकिन हाँ थोड़ा बेटर तरीका क्या है, हमेशा उसको एक सेंड में हम यूज़ करेंगे। हमने बसेस वाले लेक्चर के अंदर देखा था। मान लीजिए मैं इसे डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं ले जाता हूँ, चलिए फिफ्टीन नंबर में, फिफ्टीन नंबर एकदम खाली है,
I would like to introduce.
बहुत बढ़िया। मैं यहाँ गया, थोड़ा ऊपर ले जाता हूँ, यहाँ क्लिक किया, दो सिग्नल हो जाएंगे डबल।
I would like to introduce.
यहाँ गया, यहाँ से मैंने REVERB ली। अब REVERB के अंदर मैंने ड्राई बंद कर दी और वेट फुल कर दी, या अपने टेस्ट के हिसाब से जो भी आप रखना चाहें फुल रख दी, ठीक है। अब क्या हुआ, ये जो मेरा फिफ्टीन नंबर है इसके अंदर जो है मेरा ड्राई सिग्नल है और जो मेरा सिक्सटीन है उसके अंदर मेरी वेट है। इससे फ़ायदा क्या हुआ, पहले तो ये है कि मैं इससे REVERB कंट्रोल कर सकता हूँ,
I would like to introduce. I would like to introduce. I would like to introduce.
Right। दूसरा ये है कि जितनी भी मैंने REVERB रखी कि चलिए मुझे इतनी REVERB चाहिए, इसके बाद यहाँ पर मैं EQ ले सकता हूँ, कंप्रेशन, सॉरी कंप्रेशन ले सकता हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें मैं ले सकता हूँ सिर्फ REVERB को डिज़ाइन करने के लिए। जो मेरी ड्राई साउंड होगी वो इंटैक्ट रहेगी, वैसे की वैसी ही रहेगी। तो सही बेटर तरीका ये होता है कि हम सेंड्स में डिले को या REVERB को यूज़ करें। इसके बाद यहाँ पर मैं बात करता हूँ, इसे सेकंड नंबर में ले जाते हैं जो कि है मेरी लक्स वर्ब। ये एफ एल ट्वेंटी वन के अंदर नया प्लगइन आया है और इसके अंदर भी अगर आप देखेंगे तो इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरी क्या क्या हैं। यहाँ पर इनपुट की बात हो रही है, यहाँ पर मुझे ड्राई और वेट मिल गया है। अगेन ड्राई को मैं फुल करता हूँ, वेट बंद,
I would like to introduce.
Dry मैंने बंद कर दी, वेट उठा दी। और जब मैं ड्राई को यहाँ उठाया, आपने देखा है वॉल्यूम क्यों बढ़ गया, क्योंकि इतना ज़्यादा मैंने बढ़ा दिया था, राइट। तो आप ऑल्ट प्रेस करके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो है, ये मैंने काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ा दिया था। अब मैं वेट बढ़ाता हूँ
I would like to introduce.
एंड अगेन इसका बैलेंस अगर हमने इंसर्ट के अंदर ही ले रखा है, अगर मैंने कहीं सेंड ले रखी है तो मुझे वही पहले ही करना पड़ेगा जैसे मैंने बताया। REVERB कितनी ब्राइट हो, यानी कि थोड़ा EQ वाला स्टाइल है। यहाँ पर पी डॉट डिले बहुत अच्छी बात है, इनको काफ़ी सारा फीडबैक आया होगा कि पिछले REVERB के प्लगइन में आपने सिर्फ डिले लिखा है, एटलीस्ट प्री तो लिखे, पी तो लिखे। इस बार यहाँ पर नए प्लगइन में उन्होंने P dot delay, again hint panel में देखिए वहाँ क्या लिखा है, REVERB की प्री डिले है टू पॉइंट वन मिली सेकेंड और अगेन उसको फुल कर दिया पाँच सौ मिली सेकेंड तक ये हमारे पास दी गई है। लो कट अगेन कि मैं जो लो फ्रिक्वेंसीज हैं वो जो बेस बेस आ रही है या मड है या रंबल है उसे मैं साफ करना चाहता हूँ REVERB से, और हाई, ठीक है, बहुत बढ़िया बात। इसके साथ भी आप हिट एंड ट्रायल करना चाहें तो कर सकते हैं और प्रीसेट्स पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे यहाँ पर प्रीसेट्स हमें मिल जाते हैं और प्लेट REVERB के बारे में भी आपको पढ़ना चाहिए इंटरनेट के ऊपर। ये तो हो गई REVERB की बात। अब हम बात करते हैं डिले की। डिले क्या चीज़ है? अगेन मान लीजिए आप पहाड़ों में खड़े हैं अकेले और आपने कहा हेलो, और वहां से गूंजती हुई आवाज आई हेलो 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 हेलो। वो जो रेपिटेटिव आवाज आती है थोड़े टाइम डिफरेंस के बाद, उस चीज को हम कहते हैं डिले। यहां पर मैंने डबल क्लिक किया और मैं थर्ड नंबर में चला गया, बंद करता हूं और डिले का प्लगइन खोलते हैं। डिले टू भी हमारे पास है, लेकिन लेटेस्ट जो चल रहा है वो डिले थ्री है, तो चलिए इस पर ही हम देखते हैं। अगेन बाय डिफॉल्ट मैंने भी कुछ भी नहीं छेड़ा है, देखें क्या होता है।
I would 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 I would
right, वो रिपीट करना शुरू हो गया, ये देखिए।
I would like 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 to
अब यहां पर कुछ चीजें इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहले हम राइट पे देखेंगे, अगेन ड्राई एंड वेट, मैं वेट बंद कर देता हूं,
I would like to introduce.
कोई वो डिले नहीं है, धीरे धीरे मैं इसे बढ़ाऊंगा।
I would like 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 I would
right, मेरी वेट और ड्राई का बैलेंस मैं आपस में रख सकता हूं। दूसरी चीज यहां पर इंपॉर्टेंट होती है मेरी फीडबैक। फीडबैक क्या चीज़ है कि जो भी वो सिग्नल है, जो भी वो शब्द है, कोई इंस्ट्रूमेंट है, मैंडोलिन, गिटार, वोकल, व्हाटएवर, वो कितनी बार अपने आप को रिपीट करे वो यहाँ से होगा। मान लीजिए मैं बिल्कुल बंद कर देता हूँ तो क्या होगा, एक मेरे पास ड्राई सिग्नल आएगा और केवल एक ही वेट सिग्नल आएगा। मैं इसे थोड़ा छोटा कर देता हूँ, फिर आपको आसानी से समझ आ जाएगा।
I would I would
I would I would, एक ड्राई और एक वेट। ये देखिए जहां खाली जगह है, कुछ भी नहीं है, वहां पर उसकी डिले सुनाई दे रही है।
I would I would I would I would
थोड़ी सी मैंने लेवल बढ़ाया,
I would I would I would I would I would
तीन चार आने शुरू हो गए और बढ़ाया,
I would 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 I would
और अगर आपने इसे फुल कर दिया तो ये लगातार चलती जाएगी।
I would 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 I
चाहे बंद कर दिया तो भी वो फीडबैक बार बार लगातार घूमती जा रही है। ऑल्ट प्रेस वापस रीसेट पे आ गई, या फिर अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। दूसरा,
I would I would I would I would I would I would
मैं इसे एक बार बंद करता हूं,
I would I would
ये एग्जैक्टली उसी की कॉपी लग रही है। मैं सॉन्ग के दौरान चाहता हूं कि इफेक्ट बने लेकिन थोड़ा पीछे से बने, तो मैं कट ऑफ छेड़ दूंगा। उससे क्या होगा देखिएगा, ड्राई सिग्नल की ओरिजिनल साउंड रहेगी, वेट की थोड़ी muffled.
I would I would I would I would
right, थोड़ी और मफल्ड कर देते हैं।
I would I would I would I would
वैसे क्या थी,
I would I would
right, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं स्टीरियो की, कि मुझे मोनो चाहिए, स्टीरियो चाहिए तो मुझे लेफ्ट या राइट स्टीरियो करना पड़ेगा कि किधर मुझे डिले चाहिए, राइट या लेफ्ट। पिंग पोंग का क्या फ़ायदा है, वो कहेगा हेलो, जो उसकी बाद में फीडबैक है एक बार लेफ्ट सिग्नल में आएगी, एक बार राइट सिग्नल में, यानी कि सॉरी एक बार लेफ्ट चैनल में आएगी और एक बार राइट चैनल में आएगी। हेडफोन में आपको ज़्यादा पता लगने वाला है। इसके बाद जो मेरी डिले है उसका एक इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है मेरा टाइम, कि कितने टाइम के बाद वो अपने आप को रिपीट करती जा रही है। वो आपके सॉफ्टवेयर के टेम्पो के हिसाब से अपने आप ही चलेगी। ऑन करते हैं मेट्रोनोम, थोड़ा सा इसे बढ़ाते हैं, बाय डिफॉल्ट देखते हैं टाइम क्या कर रहा है।
I would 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 I would, I would, I would, I would,
One two three, hello hello hello, वो इस तरह से हो रहा है। यहाँ पर मैं थोड़ा बढ़ाकर इसे देखता हूँ, यहाँ कर देते हैं।
I would, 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 I would,
टाइम कम हो गया, मैंने टाइम बढ़ा दिया,
I would, I would, I would, I would,
वो आधे बार तक जाना शुरू हो गया। फुल कर दिया,
I would, I would,
पूरे एक बार के बाद वो अपने आप को रिपीट कर रहा है। देखिए किस तरह से। यहाँ पर आएगी मेरे ड्राई, वेट, फिर आएगा दो पर, फिर आएगा तीन पर, फिर आएगा चार पर।
I would, I would, I would, I would,
Right, कितना ही सिंपल, कितना ही इजी। अब आपको कैसे पता लगेगा कि यहाँ रखना है, यहाँ रखना है, कहाँ रखना है? बहुत ही आसान। राइट क्लिक करेंगे, सेट पे जाएंगे और यहाँ पर मुझे बहुत सारे अलग-अलग दे रखे हैं। सत्तर से अस्सी प्रतिशत गानों के अंदर वन पॉइंट फोर एक स्टैंडर्ड चल जाता है।
I would, I would, I would, I would,
उसके बाद आप यहाँ पे सेट करते हैं या ओवरऑल आप मिक्स यहाँ से भी कंट्रोल करना चाहें तो कर सकते हैं।
I would, I would, I would, I would, I would, I would, I would,
right, अब हम यहाँ से लेते हैं कोई एक वोकल। चलिए यहाँ पर एक सॉन्ग है, ये वोकल है, चलिए ये भी हटाते हैं, ये भी हटाते हैं और सुनते हैं।
ਦਿਲ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਯਾਰ ਮੁੜਦੇ ਨਾ।
ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसको मैंने किया डबल क्लिक और पहले नंबर में ले गए।
ਦਿਲ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਯਾਰ ਮੁੜਦੇ ਨਾ।
आप देख रहे हैं सिर्फ REVERB ऑन से ही वोकल कितनी एनहेंस हो जाती है, कितनी ब्यूटीफुल हो जाती है। तो सही तरीका क्या है, मैं इसे किसी नंबर में ले जाऊंगा। चलिए थोड़ा मैं इसे फाइव नंबर में ले जाता हूँ। अब फाइव वाले को मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं एक सेंड दूंगा REVERB की और मैं एक सेंड दे दूंगा DELAY की, यानी मेरे जो ड्राई वोकल है वो पाँच नंबर के अंदर ही है। एफ टू ड्राई वोकल, इस पर क्लिक करते हैं और चलिए इसे येलो कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं DELAY की तरफ जाता हूँ, इसे ओपन करते हैं और ड्राई एकदम बंद कर दी इसकी, REVERB फिलहाल बंद, DELAY सुनते हैं।
ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਯਾਰ ਮੁੜਦੇ ਨਾ। ਮੁੜਦੇ ਨਾ ਹੋਗੇ ਜਿੱਥੋਂ ਦੂਰ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਦਿਲ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂ।
ठीक है, हल्की सी मैंने यहाँ पर DELAY दी। REVERB ऑन करते हैं, अब बंद किया एक बार, इसके बाद इसको ओपन करते हैं, ड्राई एकदम बंद कर दी है, वेट एकदम फुल कर दी है। चलिए
ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਯਾਰ ਮੁੜਦੇ ਨਾ। ਮੁੜਦੇ ਨਾ ਹੋਗੇ ਜਿੱਥੋਂ ਦੂਰ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਦਿਲ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੀਲੇ ਅੱਲ੍ਹੜੇ ਹੋ ਯਾਰ ਮੁੜਦੇ ਨਾ। ਮੁੜਦੇ ਨਾ ਹੋ।
तो आप देख रहे हैं कि इस तरह से ओवरऑल फ्लरिश हो जाते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाते हैं आपके वोकल या फिर कोई भी लाइव इंस्ट्रूमेंट, गिटार हो गई, मैंडोलिन हो गई, सारंगी हो गई, राइट। अपने टेस्ट के हिसाब से आप उसमें डिले ऐड करेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से आप उसमें REVERB ऐड करेंगे। और याद रखिए, अगर आपने सेंड में लगा रखी है तो आप यहाँ से EQ ले सकते हैं, कंप्रेशन ले सकते हैं और भी बहुत सारे इफेक्ट्स ले सकते हैं। और जो मेरी ड्राई वोकल है वो इंटैक्ट रहेगी, जो कि बहुत अच्छी बात है फर्दर प्रोसेसिंग के लिए। आशा करता हूँ आपको वो सीखने को मिला होगा। बढ़ते हैं अगले लेक्चर की ओर, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev Next Level.